हेलो साथियों तो आज हम बात करेंगे समूह ग के बारे में, यानी कि कनिष्ठ सहायक भर्ती, और उसी के विज्ञापन की पीडीएफ का एक पेज मैंने खोला हुआ है। बहुत सारे छात्र जो है ये पूछ रहे हैं कि क्या इसमें सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण आवश्यक है या नहीं है, ठीक है। तो कोई भी डाउट है और अगर आप मेरे से टच में हो तो आप पूछ सकते हो या किसी से भी आप सीनियर से पूछ सकते हो, ठीक है। लेकिन पूछने के बाद ही आवेदन करें। तो इसमें थोड़ा कुछ बातें क्लियर कर देता हूँ। एक जगह पे जो आपने पीडीएफ देखी उसमें नौवें नंबर पे लिखा है आवेदन हेतु पात्रता, तो यहाँ पर आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह ग की सीधी भर्ती के पदों पर, ठीक है। तो परिधि के बाहर इसलिए लिखा है कि बाकी पद जो है क्लास वन टू के तो निकालता है लोक सेवा आयोग, लेकिन यहाँ पर समूह ग की बात हो रही है। निम्नलिखित अनिवार्य वांछनीय अर्हताओं में से एक होनी आवश्यक है, ठीक है। ये तीनों में से एक अनिवार्य होनी आवश्यक है। तो क्या क्या है वो? वो अभ्यर्थी का उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी सेवायोजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक पंजीकरण हुआ हो, है ना। फॉर्म भरने की लास्ट डेट मान लो दस तारीख है, तो दस से पहले पहले आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। या ये नहीं है तो क्या होना चाहिए, अभ्यर्थी उत्तराखंड राज्य का मूल निवासी या स्थायी निवासी प्रमाण पत्र धारक हो, है ना। किसी के निवास प्रमाण पत्र पे मूल निवास लिखा होता है, किसी के स्थायी निवास, तो उनमें से एक होना चाहिए। तीसरा क्या है, आवेदन करने के लिए वह अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट या समकक्ष शिक्षा उत्तराखंड राज्य में मान्यता प्राप्त संस्थान से उत्तीर्ण की हो, ठीक है। तो आपको समझ आ गया होगा, तीनों में से एक चीज़ चाहिए, या तो आपका नाम एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में हो, ठीक है। तो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में नाम देखो तभी आता है जब डोमिसाइल हो आपके पास, सीधी बात ये है, है ना। तो बिना डोमिसाइल के आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में नाम कैसे लिखाओगे? तो उन्होंने क्या बोला कि या तो आपके पास एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में नाम हो, या फिर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो, या फिर दसवीं और बारहवीं आपने उत्तराखंड के किसी स्कूल से की हो, सीधी बात यह है, ठीक है। तो मान लो आपने दसवीं बारहवीं यहाँ से नहीं की, है ना, तो आपका डोमिसाइल ज़रूर बना होगा, उसके बेस पे आप अप्लाई कर लेते हो, ठीक है। या आपने एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में भी लिखवा रखा है तो ठीक है। मतलब कहने का है कि सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण अनिवार्य नहीं है। आप यहाँ के अगर स्थायी निवासी हो तो आप पात्रता वैसे भी रखते हो, तो अभी अनिवार्य शर्तों में नहीं है, पहले हुआ करता था, है ना, और लोक सेवा आयोग में अभी भी है, लेकिन यहाँ पर नहीं है। लेकिन इसमें एक ध्यान देने वाली जो बात है सबसे इंपॉर्टेंट, वो क्या है, जब वहाँ पर लिखा होता है ना आपका क्या सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण है, और जब अगर आपने वहाँ पे कर दिया यस, आपने वहाँ पे हाँ बोला है, तो आपको फिर वो दिखाना पड़ेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। फिर आप ये नहीं कह सकते कि मैंने तो हाँ बोला था लेकिन मेरे पास है नहीं, है ना। ये तीन वाली कंडीशन इसीलिए बोलते हैं कि जब फॉर्म भरते हैं ना उस समय बड़े ध्यान से भरना है, जो डॉक्यूमेंट है उसी पे यस करना है आपको, क्योंकि वहाँ पर पूछा जा सकता है। वैसे तो खैर इसके बिना काम चल जाएगा क्योंकि ये अनिवार्य में नहीं है, है ना।
अनिवार्य में तब होता है अगर ये लिखा होता कि भाई अब अभ्यर्थी के पास सेवायोजन पंजीकरण आवश्यक है, जैसे पहले होता था। लेकिन जो चार पाँच साल पहले हुआ था, अभी फॉरेस्ट गार्ड की उस समय भर्ती, उसमें एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज वाले सर्टिफिकेट में बहुत सारे अभ्यर्थी बाहर हो गए थे, है ना। लेकिन अभी इस वाले सर्टिफिकेट में कोई बाहर नहीं हो रहा है, क्योंकि मेरा खुद ही उस वाले में जो इससे पहले सिलेक्शन हुआ था तो उसमें एक्सपायरी लग गया था, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, है ना। उन्होंने वो देखा भी नहीं, क्योंकि अब वो इतना कंपलसरी नहीं है। जब वो देख रहे कि यहाँ पर का इसके पास स्थायी निवास है उत्तराखंड का और दसवीं बारहवीं इसने यहीं से की है, तो वो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज वाले पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, है ना। लेकिन फॉर्म भरते हुए हमेशा इन चीज़ों का ध्यान रखना, वही सर्टिफिकेट मेंशन करना जो आपके पास अंतिम तिथि तक बन चुका हो। जैसे कई ई डब्ल्यू एस लगाए थे टिक, है ना। एक हाई कोर्ट का एग्ज़ाम हुआ था तो उसमें क्या हुआ था कि 28 के लगभग बच्चे इसलिए केवल बाहर हो गए थे क्योंकि उन्होंने गलती से टिक लगा दिया था, है ना, कि वो ई डब्ल्यू एस के अभ्यर्थी हैं। लेकिन जब उनका सिलेक्शन हो गया और सर्टिफिकेट मांगा गया तो उन पे या तो नहीं था या बाद की तिथि वाला था, तो वो नहीं चला, फिर तो बाहर कर दिया गया। तो यहाँ पे आयोग के कुछ नियम बड़े स्ट्रिक्ट होते हैं जो डेट और तिथि के संबंध में होते हैं, मतलब डेट वाले, है ना। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। तो इसलिए जब भी आवेदन करो तो किसी से सलाह ले लो अगर कहीं पे कन्फ्यूजन हो रहा है, क्योंकि एक बार आप फाइनल सबमिट करते हो थोड़ा सा दिक्कत होती है। हालांकि अब वैसे करेक्शन का समय भी आयोग देता है, है ना, तो उस समय भी आप कर सकते हो। तो जो जागरूक अभ्यर्थी है वो तो देखो कर ही लेगा, ठीक है, क्योंकि अगर आप फॉर्म ही गलत भर देते हो तो आपकी पूरी मेहनत खराब हो सकती है। तो इसलिए बड़े ध्यान से भरें, उसका प्रिंट आउट अपने पास रखें, ठीक है ना। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही है, और बाकी कोई चीज़ आपको पूछनी है तो कमेंट में आप पूछ सकते हो, अगर आवेदन भरने में कोई आपको कन्फ्यूजन हो रहा है, कोई दिक्कत हो रही है, ठीक है। अभी अगला वीडियो जब आपका बनेगा वो उसमें टाइपिंग संबंधी बातें डिस्कस की जाएंगी।